कार्तिक माहातम तीसरा अध्याए कार्तिक मास के लिए स्रिष्ट कारियों तुलसी की महिमा और पूजा अराधना के बारे में इतना सुनने के पश्चात नारद चीने ब्रह्मा जिसे प्रातना की ही जगत पिता अब आप मुझे किर्पा करके उस उत्तम देवता के बारे में बताएं जिसका पूजन इस महा में करना चाहिए ब्रह्मा जी ने उत्तर दिया हेवत्स गंड की नदी की उत्तर की और गिरिजा के दक्षिन में चालिस कोश की भूमी महाशेत्र कहलाती है वहाँ पर शालिग्राम तथा गोमती चक्र पाए जाते हैं इनका पूजन करने और चर्नामरित लेने से मुनुष्य मुक्ति को प्राप्त हो जाता है चर्नामरित लेते समें यह मंत्र उचारन करना चाहिए ओम अकाल मृत्यू हर्नम सर्व्यादी विनाशनम विश्नु पादोतकम पीत्वा पुनार जन्मम ना विद्यते जिस गोमती में एक चक्र हो उसको सुदर्शन जिसमें दो चक्र हो वहे नारायन जिसमें तीन चक्र हो उसे अच्छूत जिसमें चार चक्र हो उसे जनारदन जिसमें पांच चक्र हो उसे वासूदेव छे चक्र वाले को परद्यूमन साथ चक्र वाले को संकर्शन आठ चक्रवाले को नलकूबर तथा नव चक्रवाले को व्यू और दस चक्रवाले को दश अवतार कहते हैं इनके दर्शन मात्र से मनुश्य मोक्ष को प्राप्त हो जाता है जो भगवान के सम्मुक वीना या वंशी बझाता है अत्वा गायन करता है वे स्वेम भगवान को प्राप्त होता है जो भगवान के सम्मुक नित्य शर्दा से दूप चलाता है वे कभी नर्क गामी नहीं होता शंक में भरा हुआ या भगवान पर चड़ाया हुआ जल अंगों में सपर्ष करने से संपूर्ण रोग तथा पाप नश्ट होकर मनुश्य मुक्ति को प्राप्त कर लेता है पूजन चाहे मंत्रो द्वारा पूरे विदी विधान से किया जाए अत्वा सामाने रूप से प्रंतु शर्धा सच्ची होनी चाहिए पूर्ण शर्धा और निश्टा से किया गया सनान ध्यान पूजा पाठ और ब्रत आदी ही फलदाई होता है